Assalamualaikum friends मैं हूँ नवीत और आप देख रहे हो YouTube चैनल करेडर नवीत दोस्तों आज कि छोटी सी वीडियो में आपको बताऊंगा YouTube शौर्ट का पैसा किस तरीके से आप लोगों को मिलता है monetization तो on हो चुकी अब इसका पैसा कितने वे से आपको मिलता है तो फ्रेंड यहां पर देखें YouTube का यह rule है कि जब भी आप कोई वीडियो बनाते हो तो अधे पैसे आपको मिलता है और आधे YouTube रखता है इसके इलाव अगर आप किसी का sound use करते हो गोर से सुन लो किसी का sound use करते हो तो पैसा तीन बंदों में जाएगा YouTube भी रखेगा आपको भी मिलेंगे और जिसका sound use की है पैसे उसको भी मिलेंगे ठीक है अगर आपने यहां से कमाना है तो यह चीज़ें आपने देखी है क्योंकि YouTube शौट के उपर व्यूज ज्यादा आते हैं किसी का sound use की है जिस बंदे का sound है उसको भी पैसे मिलेंगे आपको भी मिलेंगे और YouTube खुद भी रखेगा लेकिन अगर उसी वीडियो के उपर copyright का claim आ जाता है तो पैसा YouTube को मिलेगा और जिसका sound है जिसकी जहां से आपने copyright का claim आया है तो सारा पैसा उसी creator को जाएगा आपको एक रुपया नहीं मिलेगा अगर आप अपना real talent लेकर आते हैं real content लेकर आते हैं अपने वाइस के अंदर बनाया तो फिर सारा पैसा कह सकते हो कि आपको मिलेगा कोई दूसरा नहीं रखेगा आप रखोगे और YouTube रखोगे तो फ्रेंट यह चोटी सी अपडेट सी जो YouTube की जानिब से आई है तो मैंने आपको बहुत पसंद आई होगी अगर आप YouTube शॉर्ट से ठीक तरीके से कमाना चाहते हैं तो अपना content लेकर आएं किसी का sound ना यूज़ करें अगर आप किसी का sound यूज़ करोगे तो आपको तीन वे में आपका पैसा कटेगा आपको मिलेगा और जिसका sound है उसको मिलेगा औ और अगर तीसरे नंबर पर YouTube होता है अगर आप ठीक तरीके से कमाना चाहते हैं तो फिर यहां पर sound आप सिर्फ अपना यूज़ करें ताके सारा पैसा आपको मिले तो फिर अनमीद करता हूं यह छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई होगी वी जो आपको पस्ता है